नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे यहाँ पे एसी लीकेज की। तो ये कंप्रेसर है और इसमें प्रेशर जनरेट किया जा रहा है। तो ये एसी की मेन कॉइल है जो कि एसी लगी होती है। ये Split AC की बात कर रहा हूँ, इनसाइड वाली। और यहाँ पे आप देखेंगे तो लीकेज आपको इस तरीके से भी देखने के लिए मिल जाती है Split AC में। ज़रूरी नहीं है पाइपलाइन में बहुत कम लीकेज होती है, लेकिन यहाँ पे जैसे कि आप बुलबुले देख रहे हैं तो यहाँ पे ये लीकेज है एसी की। और कैसे इसे ठीक करेंगे और कैसे इसे फाइंड आउट करते हैं, यहाँ पे देखने में ऐसा लगता है कि कॉइल के अंदर से है, जैसे कि आप देख रहे हैं कंटिन्यू बुलबुले। तो सीजन के बाद, मतलब अभी रिसेंटली आप स्टार्ट कर रहे हैं एसी और बिल्कुल भी गैस नहीं है, तो इस तरीके की लीकेज या आपकी कॉइल में या पूरी पाइपलाइन में हो सकती है जो कि आउटडोर तक कनेक्ट होती है। तो यहाँ पे हमने ऊपर उठा के चेक करा तो जो लीकेज थी वो ऊपर के साइड है, लेकिन बाकी जो कॉइल है वो सही है, बस एक पार्टिकुलर रॉड में लीकेज आई है। और जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं तो लीकेज अच्छी खासी तेज है। यहाँ पे जो प्रेशर है, कम से कम जो नॉर्मल गैस का प्रेशर होता है उससे 10 से 12 गुना ज़्यादा प्रेशर मतलब इसमें डाल के चेक किया जाता है, तभी लीकेज का फाइंड आउट होता है। क्योंकि वहाँ पे आप हल्का ही प्रेशर डालेंगे तो इतनी जल्दी, क्योंकि ये लीकेज ख़त्म होने के लिए, मतलब गैस को ख़त्म करने के लिए इसे भी 2 या 3 महीने चाहिए, जो कि सीजन के अंदर आपको एक बार और गैस डलवानी पड़ेगी। और दूसरी साइड लीकेज भी हम इसी तरीके से, यहाँ पे क्या है कि प्रेशर इसमें लॉक कर रखा है और दूसरा वाला जो आउटलेट है आप देखेंगे व्हाइट कलर का कैप लगा रखा है, उसे बंद कर रखा है। और यहाँ पे जो फ्रीज का कंप्रेसर होता है या आपका एसी का कंप्रेसर होता है, तो वही कंप्रेसर इसमें प्रेशर जनरेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। फिर जैसे जनरेट हो जाता है तो वहाँ पे ना, मतलब फ्रीज का कंप्रेसर है तो उसमें सबसे अच्छा फायदा ये होता है, एक तो वो वैक्यूम भी क्रिएट कर लेता है, मतलब हवा खींच भी लेता है और हवा का हाई प्रेशर भी जनरेट कर देता है। दोनों काम एक साथ वो कर सकता है। तो इसलिए ज़्यादातर आप देखते होंगे कभी कार में एसी की गैस लीक कर गई या गैस खत्म हो गई तो वो वैक्यूम करते हैं पहले लाइन को, तो उसी कंप्रेसर का यूज़ करते हैं। तो एसी में भी आजकल यह है कि आपका लीकेज बहुत जल्दी फाइंड आउट हो जाती है और जो कंप्रेसर है वो थोड़े से हैवी होते हैं एसी में, मतलब जो घर में एसी लगी होती है तो उस कंडीशन में आप देखेंगे तो ज़्यादा यूज़फुल होती है कार के एसी के मुकाबले। तो इसलिए आजकल यहाँ पे प्रेशर घर में ही चेक कर लेते हैं। पहले क्या करते थे, वो बड़ी वाली मशीनरी यूज़ करते थे, दुकानों में लेके जानी पड़ती थी। आजकल वो चीज़ खत्म हो गई है इन छोटे कंप्रेसर से। तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि कोई भी लीकेज नहीं है। डैट मीन्स ये है कि यहाँ पे तो लीकेज नहीं दिखी, लेकिन उस साइड वहाँ पे लीकेज की जो प्रॉब्लम है वहाँ पे वो आ रही है। तो यहाँ पे गेज मीटर है जो कि प्रेशर जो रखा गया है दो सौ पचास पी I S का, पी I S होता है, ऐसे कुछ होता है, तो वो रखा गया है। तो वहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे कोई भी लीकेज नहीं आई है। अब बात करें कि इसके बीच में या कहीं और, क्योंकि लाइन में लीकेज नहीं थी, लाइन का लीकेज बहुत ही माइनर सा कभी-कभी आपको देखने के लिए मिलता है, या आपने प्रॉपर कनेक्शन नहीं कर रखे तभी आपको, नहीं तो मेनली लाइन में बहुत ही ना के बराबर, क्योंकि यहाँ पे ये 24 घंटे तब एसी चलती है, उस दौरान पूरी पानी में भीगी हुई होती है। तो आप देख भी सकते हैं कि जो प्लेट लगी थी, कंपनियाँ चाहे तो यहाँ पे स्टील की भी प्लेट लगा सकते हैं कि ऐसी जंग ना आए, लेकिन आप कंडीशन देखेंगे तो पूरी लोहे की प्लेट लगा रखी है, पानी सूखता है, बार-बार आता है, नमी चढ़ती है, तो उस कंडीशन में ये देखिए पूरी जंग लगी हुई है दूसरी साइड, लेकिन जो लीकेज है वहां पे आपको देखने के लिए मिल रही है। अभी लीकेज को और फाइंड आउट करेंगे, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि और कंफर्म किया जा रहा है कि लीकेज और कहीं तो नहीं है या पार्टिकुलर उसी पाइप में है, तो वो किस साइड है, क्या वो टॉप एंगल पे है या साइड में है, तो वो भी इम्पोर्टेंट है कि अंदर के साइड लीकेज हुई तो उसे रिपेयर करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये कॉइल होती है और इसी से ये पूरी ठंडी कॉइल होती है, नीचे फैन चल रहा होता है एसी का इनलेट में। तो यहाँ पे अब देखेंगे फाइनल एग्जामिनेशन की कहाँ पे लीकेज की प्रॉब्लम थी। तो यहाँ पे आप देखेंगे इस वाले में ये जो बबल है वो बड़ा होता जाएगा, डेट मीन्स ये है कि लीकेज जो है वो यहाँ से, ये आप देख रहे हैं ठीक इसके टॉप पे लीकेज है, लेकिन अंदर के साइड लीकेज होती तो वहां पे प्रॉब्लम क्रिएट होती, क्योंकि फाइंड आउट इतनी आसानी से नहीं होती, फिर तो पानी में चेक करके होती। अब ऐसी ही लीकेज सब जगह चेक करेंगे कि यहाँ पे कोई ऐसी माइनर सी लीकेज तो नहीं है, क्योंकि ये एग्जामिनेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। सर्विस चार्ज जो होता है लीकेज को ठीक करने का वो दोस्तों हज़ार रुपये ही होता है, लेकिन उस कंडीशन में आपकी पूरी इनलेट जो है, मतलब जो अंदर के साइड बड़ा सा लगा होता है, एक तो बाहर के साइड आउटलेट लगा होता है, लेकिन इनलेट जो लगा होता है अंदर के साइड जिसमें फैन वैन होता है, तो वहां पे उसे खोल के पूरा साफ सफाई का जो खर्चा आता है वो हजार रुपए का ही आता है, जिसमें कोई लीकेज भी है वो लीकेज भी चेक करते हैं, साफ सफाई भी करते हैं, लीकेज है तो उसे रिपेयर भी उसी के अंदर करेंगे हजार रुपए के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे ये सभी कुछ एग्जामिनेशन, और इसमें जो हमने कोई स्पेशल फॉर्म या कुछ नहीं डाल रखा है, जो हैंड वॉश होता है और शैम्पू की झाग क्रिएट हो सके। बाकी बहुत सारे लोग नहीं, ये एक्सपेंसिव है, इससे जल्दी पता चलता है, तो वो फालतू की बातें हैं, क्योंकि उसमें आपका पैसा ही ज़्यादा वेस्ट होता है उन चीज़ों में। तो यहाँ पे आप देखेंगे लीकेज की बाकी तो क्योंकि माइनर चेक जरूरी होता है, आप बीच कॉइल में तो सिर्फ पानी के अलावा नहीं कर सकते क्योंकि कॉइल हटानी पड़ेगी, और कॉइल के बीच में बहुत ही कम आपको लीकेज देखने के लिए मिलता है, लेकिन कभी-कभी हो जाता है कोई चीज़ टकरा जाए या कोई चीज़ लग जाए तो वहाँ पे। अब यहाँ पे देखेंगे क्योंकि ये आउटलेट के लिए सारे तार निकलते हैं, तो यहाँ पे जो बात कर रहा था मैं, यहाँ पे ये कंपनियां स्टील की प्लेट दें तो जंग इस तरीके से ना लगे, क्योंकि लोहे की दे रखी है तो ये ज़्यादा से ज़्यादा अभी दो साल और चल पाएगी, दो साल के बाद ये बिल्कुल ख़राब हो जाएगी क्योंकि जंग ही इसे खा जाएगी। आप इसे कितना भी सेफ तरीके से यूज़ करें, कंपनियां भी अपना फ़ायदा देखने के लिए इस तरीके के आ, मतलब एग्जामिनेशन चीज़ें करती रहती हैं कि जो प्रोडक्ट की लाइफ है वो दो से तीन या चार साल से ऊपर ना चले। लेकिन ये दोस्तों आफ्टर फोर इयर्स के बाद हम खोल के देख रहे हैं इसे, इस तरीके से आज तक खोल के नहीं देखा। एक बार गैस लीकेज हुई थी तो वो कम हो गई थी, मतलब एसी वर्क कर रहे थे लेकिन प्रॉपर तरीके से नहीं कर रहे थे, वहाँ पे टॉप अप कर लिया था। टॉप अप का मतलब ये होता है गैस ऑलरेडी है एसी के अंदर, वहाँ पे आपने गैस को थोड़ा सा इंक्रीज कर लिया, बस टॉप अप का मतलब ये होता है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, गैस बिल्कुल खत्म हो गई। जैसे सीजन के बाद स्टार्ट करके देखा, आ, मतलब मार्च में होली के जस्ट अगले दिन, तो वहाँ पे वो नहीं स्टार्ट हो पाई। वो एसी पूरा सब कुछ कंप्रेसर सब कुछ ऑन, वहाँ पे गैस बिल्कुल नहीं बची। उस कंडीशन में तो दोस्तों hundred to ten percent leakage problem है। और लीकेज प्रॉब्लम किस तरीके से फाइंड आउट की जाती है तो वो आपको मैं इस वीडियो में दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे लीकेज को बहुत बारीकी से, बहुत ही क्लियर है, क्योंकि यहाँ के बीच में पाइप में कोई लीकेज हो तो उसे भी रिपेयर किया जा सकता है। अभी मैं आपको जस्ट इसके बाद वही लीकेज को कैसे रिपेयर करते हैं वो आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे यह है कि आपको घर में ही ये सब कुछ ट्रीटमेंट देखने के लिए मिल जाता है। आज के डेट में अब आपको दुकान पे भागने की थोड़ा सा चार्ज जरूर महंगा पड़ता है, लेकिन चार सौ पाँच सौ रुपये आपका खोल के लेके जाना, वहाँ पे पड़ी रहना, फिर आपके पास टाइम नहीं होता, वो चीज़ टोटल इसे मतलब बात की जाए रिपेयरिंग में सब कुछ में दो से तीन घंटे लग जाते हैं। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे थे कि टॉप के साइड लीकेज है, तो यहाँ पे कॉपर की वायर है और ये जो छोटे-छोटे गैस सिलेंडर होते हैं इसमें आर्गन गैस होती है जो कि नॉर्मली फायर में आग लगाने के काम आ जाती है। तो यहाँ पे एक तरीके से गैस वेल्डिंग चल रहा है, तो अब कोई बड़े सिलेंडर लाने की जरूरत नहीं है। जो इसका सिलेंडर का है वो दो सौ ढाई सौ रुपये में मिल जाता है, एक सौ अस्सी रुपये में, और ईजिली ये फिल भी हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो लीकेज की प्रॉब्लम थी वो इस तरीके से ठीक कर ली जाती है। तो करना आपको नहीं है अपने हाथ से पहली बात, क्योंकि ये जो काम कर चुके हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि प्रॉपर मैकेनिक या प्रॉपर इंजीनियर ही चाहिए इस काम के लिए। जो लोग कर चुके हैं साथ में हेल्पर भी हैं वो भी कर सकते हैं, इसके लिए कोई हाई टेक्नीशियन की जरूरत नहीं है। लेकिन यह है कि जो कर चुका होता है उसके रनिंग में होता है, हाथ में होता है काम, तो इसलिए तो यहाँ पे लीकेज को कम्प्लीटली बहुत सारी चीजें होती है, लेकिन हम टेम्परेचर को उस डिग्री तक नहीं लेके जा रहे जो कि कॉइल देखेंगे आप, कॉइल को ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, उसका रंग जरूर उड़ जाएगा लेकिन वो गलेगी नहीं, क्योंकि इतना टेम्परेचर नहीं लेके जा रहे कि उसके सामने। और यहाँ पे आप लीकेज को, ये परमानेंट इस तरीके से बंद होती है, इसे दोबारा कैसे चेक करेंगे अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा इसमें। तो यहाँ पे लीकेज की आप प्रॉब्लम को इस आसान तरीके से डिटेक्ट भी कर सकते हैं और इस तरीके से रिपेयरिंग होती है लीकेज की एसी की। ऐसी पाइप में कोई प्रॉब्लम होती है तो पाइप को भी, क्योंकि पूरी पाइपलाइन को पानी में तो नहीं डाला जा सकता, तो जो फॉर्म है तो उसी को गीला करके झाग वाला ट्राई करते हैं पूरे पे, क्योंकि तब प्रेशर बहुत स्पीड से डाउन हो रहा हो, नहीं तो बहुत ही कम माइनर में, क्योंकि एटमॉस्फेयर में बहुत कम आती है, क्योंकि वो उसके ऊपर आपने देखा होगा बहुत मोटी फॉर्म की परत लपेटी भी होती है, तो वहाँ पे मॉइस्चर क्रिएट ही नहीं हो पाता, जो मॉइस्चर चलता है वो अंदर अंदर चलता है गैस के साथ, तो इसलिए वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और कभी भी आप गैस डलवाएं तो वैक्यूम करके डलवाएं, जो अंदर का मॉइस्चर है वो निकल जाता है और बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे तो अभी जो प्रेशर है वो जीरो है और फिर से इसमें प्रेशर क्रिएट करा जाएगा। जो वेल्ड वेल्ड कर लिया है वो कंप्लीट कर लिया, लीकेज को ठीक कर लिया, तो जो प्रेशर क्रिएट किया जाएगा वो किसके द्वारा किया जाएगा, अभी जो हम मैंने नाम लिया था फ्रिज का कंप्रेसर, तो वहाँ पे inlet and outlet, that means ये है कि वो कम वैक्यूम के काम भी आता है और प्रेशर जनरेट करने के काम भी आता है। तो हल्के हल्के जो प्रेशर है वो बहुत ही कम रहता है, मतलब गैस का जो प्रेशर रहता है आर थर्टी टू इसमें गैस डलती है, फोर्टी, फोर्टी, फिफ्टी के नियरेस्ट रहता है, लेकिन जो इसमें प्रेशर जनरेट किया जाएगा वो ढाई सौ किया जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि प्रेशर की वैल्यू कितनी ज़्यादा हाई रखी जाती है कि गैस किसी भी कंडीशन में लीकेज ना करे। तो ऐसे हल्के हल्के इसका प्रेशर जनरेट होता रहेगा और फाइनली क्योंकि लीकेज कम्प्लीटली रुक चुकी है, अब कोई इसमें खास काम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे झाग डाल के इस तरीके से चेक करा जाएगा कि क्योंकि बाकी तो कहीं प्रॉब्लम थी नहीं लीकेज की। तो आप देख रहे होंगे इस टाइम ये चालीस पैंतालीस मतलब इतना रहता है गैस के टाइम, तब आप नॉर्मली गैस डालते हैं, लेकिन जो हम हाईएस्ट वैल्यू है वो ढाई सौ तक लेके जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा प्रेशर रखते हैं जो नॉर्मल गैस के मुकाबले बहुत हाई पर होता है। तो इस तरीके से आपके एसी में कभी भी इनलेट में गैस लीकेज, मतलब आपने सीजन के बाद चालू करा और आप आउटलेट के पाइप जो है वो छू के देख सकते हैं, तो वहाँ पे वो बिल्कुल ठंडा नहीं कर रहा, तो वहाँ पे गैस बिल्कुल ख़त्म हो गई that means. और उस कंडीशन में दोस्तों क्या होगा, hundred to ten percent leakage. Leakage pipe में बहुत कम देखने के लिए मिलती है, या कोई जॉइंट जो है वो प्रॉपर तरीके से फिट नहीं हुआ था वो लीकेज कर गया, नहीं तो इनलेट का जो एसी के फिल्टर होते हैं, कॉइल होती है जहाँ पे लगी हुई इस तरीके की, तो दोस्तों वहाँ पे भी आपको इस तरीके का फॉल्ट देखने के लिए मिल सकता है कि लीकेज जो है साइड से हो जाती है। और ये किस तरीके से होती है तो दोस्तों इसे पूरी तरीके से डिफाइन करना डिफिकल्ट रहेगा, क्योंकि बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, या कोई चीज़ मतलब लगाते हुए खोलते हुए लग गई हो या घिस गया हो, या तब मैन्युफैक्चरिंग फिट किया गया हो वहाँ पर प्रॉपर तरीके से नहीं किया हो, क्योंकि कंपनियों को भी अगले साल दोबारा से ये प्रोडक्ट बेचना है। तो दोस्तों इस तरीके से ये एसी का पूरा ठीक किया जाता है। तो ये दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करना, और ये फाइनल फोटो है रिपेयरिंग के बाद का। धन्यवाद।